हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपकी दोस्त नेहा और लेकर आई हूं आपके लिए फिर से एक न्यू वीडियो। आज की ये वीडियो है sociology notes की, एमए फाइनल ईयर की बुक है, जिसमें हम आधुनिक समाजशास्त्र कर रहे थे। उसमें मैंने बहुत सारे टॉपिक करा दिए थे। आज का हमारा टॉपिक है जाक दरीदा का संक्षिप्त जीवन परिचय, जो कि हमारा आधुनिक समाजशास्त्र में आता है और ये आधुनिक समाजशास्त्र के सोशोलॉजिस्ट हैं, समाजशास्त्री हैं। तो ठीक है, उनके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे, उनका ये जीवन परिचय हम करेंगे। और जितने लोगों ने भी अभी वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, जो लोग भी फर्स्ट टाइम चैनल पर आए हैं, welcome to my YouTube channel sociology notes, जहां पर आपको मिलती हैं sociology notes related proper videos और बीएड notes related proper videos. तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी आज की वीडियो। और जो लोग भी वीडियो देख रहे हैं उनसे मैं यही कहूँगी कि लास्ट तक वीडियो देखा करिए, तभी आपको सारी चीज़ें क्लियर होंगी। और अगर आपको वीडियो यूज़फुल लगती है या आपको पसंद आती है, आपके काम की होती है, तो आप एक कमेंट करके प्लीज़ बताया करिए, ताकि मुझे भी पता लगे कि जो मैं वीडियोस बना रही हूँ वो आप लोगों के लिए हेल्पफुल हैं भी या नहीं, क्योंकि आपका हर एक कमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स अपनी आज की वीडियो। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, जाक दरीदा का संक्षिप्त जीवन परिचय आज हम करने वाले हैं। तो देखिए, जाक दरीदा का जन्म 15 जुलाई 1930 को फ्रांस शासित प्रदेश अल्जीरिया के एक यहूदी परिवार में हुआ था। अगर इनका शॉर्ट क्वेश्चन पूछा जाता है तो पूछा जाता है कि जाक दरीदा का जन्म किस जगह हुआ था, क्या डेट थी, ठीक है। तो 15 जुलाई 1930 को फ्रांस शासित प्रदेश अल्जीरिया के एक यहूदी परिवार में हुआ था, ठीक है। ओके, देखिए 1930 को, ठीक है। फिर आता है कि अपने स्कूल से प्रारंभिक दिनों में अपने स्कूल से प्रारंभिक दिनों में 1942 ईस्वी में सरकार की यहूदी विरोधी नीतियों के कारण नीतियों के कारण दरीदा को एक वर्ष तक विद्यालय से बाहर रहना पड़ा और इस दौरान वे फुटबॉल के खेल में इतने अधिक व्यस्त हो गए, इतने अधिक उन्होंने अपने आप को उसमें इन्वॉल्व कर लिया कि एक व्यावसायिक खिलाड़ी बनने के सपने देखने लगे। बाद में इन्हें पेरिस के प्रसिद्ध संस्थान इकॉल नॉर्मल स्यूपियर में दाखिला मिला और यहाँ दरिदा ने महान दार्शनिकों यथा रूसो, नित्से, गिडे, कामू एवं सार्त्र को पूरे मनोयोग से पढ़ा। इसका प्रभाव यह हुआ कि एक ओर दरिदा पश्चिम दर्शन को गहराई से समझने समझने लगे तो दूसरी ओर उनमें परिवार एवं समाज के प्रति इस आ, उनका प्रभाव है कि एक और वो दूसरी तरफ पश्चिमी दर्शन को समझने लगे तो दूसरी ओर में परिवार, समाज एवं समाज के प्रति समाज के प्रति विरक्ति। विरक्ति का मतलब क्या होता है कि किसी चीज़ से आ, कोई भावना मतलब हीन भावना आ जाना एवं क्रांति के भाव उत्पन्न होने लगे। दरिदा को 1956 से 57 ईस्वी में हार्वर्ड विश्वविद्यालय में पढ़ने के लिए स्कॉलरशिप मिली। अल्जीरिया की स्वतंत्रता की लड़ाई के समय 1957 से 59 ईस्वी में दरिदा ने युद्ध में सेवारत सैनिकों के बच्चों के फ्रेंच और अंग्रेजी शिक्षा अंग्रेजी की शिक्षा दी। उसके उपरांत 1960 से 64 ईस्वी में दरिदा ने पेरिस विश्वविद्यालय में दर्शन की शिक्षा प्रदान की। ठीक है, यहाँ के बाद दरिदा ने अकॉल एकोल नॉर्मल सुपीरियर में अध्यापक का आ, काम किया, जहाँ वे 1984 ईस्वी तक रहे। इसी बीच जब प्रसिद्ध पत्रिका क्रिटिक में इतिहास और लेखन की प्रकृति संबंधी विषयों पर उनके दो लंबे समीक्षात्मक समीक्षात्मक लेख प्रकाशित हुए प्रकाशित हुए तो वे जन समुदाय के एक उदीयमान विधान के रूप विद्वान विद्वान के रूप में प्रसिद्ध हो गए। 1986 ईस्वी में दरिदा कैलिफोर्निया, ठीक है, कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय के समाज विज्ञान के प्रोफेसर के पद पर नियुक्त हुए। दरिदा अमेरिका तथा यूरोप के कई प्रसिद्ध विश्वविद्यालयों, येल विश्वविद्यालय, न्यूयॉर्क विश्वविद्यालय, न्यू स्को new school for social research आदि में काफ़ी समय तक विजिटिंग प्रोफेसर भी रहे। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा 1992 ईस्वी में उन्हें कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय द्वारा कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय द्वारा ऑनरी डॉक्टर की उपाधि से नवाजा गया। वे American Academy of Arts Arts and Science के सम्मिलित सदस्य भी रहे। उन्हें लेकर दरिदा शीर्षक से एक डॉक्यूमेंट्री फ़िल्म भी बनाई गई, जिसमें उनकी अनेक उपलब्धियों को दर्शाया गया। 2003 ईस्वी में डॉक्टरों की एक टीम ने जाँच पड़ताल के बाद उन्हें कैंसर रोग की गंभीर स्थिति में पाया। फलस्वरूप 74 वर्ष की आयु में उनकी 8 अक्टूबर 2004 ईस्वी को पेरिस के एक अस्पताल में मृत्यु हो गई। आधुनिक विश्व साहित्य पर दरिदा का अत्यधिक प्रभाव देखा जा सकता है तथा विश्व की 400 से अधिक पुस्तकें उनके कार्य विषय पर आधारित हैं। साथ ही मात्र अमेरिका, ब्रिटेन और कनाडा के ही 500 से अधिक शोध निबंध उनके कार्य से प्रेरित हैं। इसके अतिरिक्त लगभग चौदह हजार बार विभिन्न पुस्तकों एवं पत्रिकाओं में उन्हें अद्भुत उद्धृत किया गया है, किया जा चुका है। ठीक है, नेक्स्ट हम पढ़ेंगे हमारी दरीदा की जो बुक्स हैं उनके बारे में। तो नंबर वन बुक्स है speech and phenomena and other essay 1967 में। नंबर टू है ऑफ ग्रामेटोलॉजी 1967 में। नंबर थ्री है हमारी राइटिंग एंड डिफरेंस 1967 में। फिर है number four position 1972। Number five है उनकी मार्जिन ऑफ फिलोसफी 1972। फिर है उनकी डेजिमिनेशन 1972। फिर है उनकी ग्लास 1974। फिर है eighth number the truth of painting 1978। Nine फिर उनकी नाइन है science pons science pons 1984। Number ten है उनकी limited ins 1988। Number eleven है उनकी act of literature 1992। Number twelve है उनकी एपोरिस 1993, एपोराइज सॉरी एपोराइज 1993। फिर नंबर थर्टीन है उनकी archive fever a Freudian inspiration 1995। Number fourteen है उनकी decorations deconstructions engage the Sydney seminars 2001। Number fifteen है उनकी ethics institutions and right of philosophy 2002। Number sixteen है उनकी the problem of genius of Hegel's philosophy ninety दो हज़ार तीन। नंबर सेवनटीन है उनकी sovereignties in questions the poetics poetics of Paul Klein Klein 2005। Number अठारह है उनकी the animal that therefore I am 2008। ठीक है, तो ये उनकी बुक्स थी जो उन्होंने अपने टाइम में लिखी और बहुत उनकी प्रकाशित हुई हैं सारी बुक्स। तो फ्रेंड्स ये था जाक दरीदा का जीवन संक्षिप्त परिचय। तो जो उन्होंने अपनी लाइफ में किया, उन्होंने जो समाजशास्त्री बने, कैसे बने, ये सब के बारे में। तो उनसे शॉर्ट क्वेश्चंस अगर पूछे जाते हैं तो बुक्स पूछ ली जाती हैं, उनका जन्म कब हुआ ये पूछ लिया जाता है, और किस सन में उनका जन्म हुआ था या कहाँ उनका जन्म हुआ था, तो फ्रांस में।
तो फ्रेंड्स, अभी के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम जल्दी मिलेंगे। वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिए। Thank you so much.